Welcome dear students, I am BL Chaudhary, team botany CLC Sikar. प्यारे बच्चों, प्यारे विद्यार्थियों, NEET 2024 के प्रतिभागियों, सहभागियों, मुस्कुराइए, अपना लक्ष्य बिल्कुल नजदीक आ रहा है। हम जल्द ही मेडिकल कॉलेज में पहुंचेंगे क्योंकि हम हैं CLC के संग। प्यारे बच्चों, नेशनल मेडिकल कमीशन के अकॉर्डिंग जो अपडेटेड सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ये पेपर फ्रेम किए गए हैं और NCERT की एक एक लाइन से आप समझ सकते हो कि क्वेश्चंस को लिया गया है, हर पैराग्राफ को वेटेज दिया गया है, इक्वल वेटेज दिया गया है और जहां से पीवाईक्यू यानी प्रीवियस ईयर के अंदर क्वेश्चंस आए हैं उनको अच्छे से ध्यान रखा गया है, समरी को ध्यान रखा गया है, NCERT एग्जाम्पलर को ध्यान रखा गया है। प्यारे बच्चों, कुछ बच्चे ये तथाकथित उलझन में रहे नहीं रहे, नई NCERT की उलझन में है। बच्चों ये देखिएगा कि ये सिलेबस है NEET यूजी 2024, ये एनएमसी नेशनल मेडिकल कमीशन के अकॉर्डिंग आपके फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, उसके बाद जो बायोलॉजी है, अपन बायो की बात करेंगे तो आप देखिएगा कि बायोलॉजी के अंदर ये लिविंग वर्ल्ड जिसमें टूल्स, हाँ टैक्सोनॉमिकल जो टूल है म्यूजियम और ये ये डिलीटेड पोर्शन है। इसके अलावा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन सेकंड चैप्टर जो NCERT का, वहां से एक भी डिलीट चीज नहीं है। फिर थर्ड चैप्टर प्लांट किंगडम, तो प्यारे बच्चों ध्यान दो, प्लांट किंगडम में से ये जो डिलीट पोर्शन है ये ना एल्गी है, ब्रायोफाइटा, एल्गी, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म है ना, और ये देखो पूरा एग्जाम्पल के साथ। और एंजियोस्पर्म में भी इंट्रोडक्शन है, एंजियोस्पर्म में इंट्रोडक्शन है। डिलीट क्या है, angiosperm classification up to, angiosperm classification up to class characteristic feature and example. तो बेटा वैसे अपन तो डाइकोट मोनोकोट नहीं कराते, क्लियर। क्लास तक तो आप जानते हो, जैसे ब्रायोफाइटा में भी हिपेटिकोप्सिडा लीवरवर्ट होता है, एंथ्रोप्सिडा और ब्रायोप्सिडा मोसेज, तो क्लास लेवल तक तो शायद अपन वहां पर भी नहीं बताते हैं, तो ये तो वो चीज डिलीट है। इसलिए प्यारे बच्चों थोड़ा ध्यान रखना है, ओल्ड NCERT पढ़नी है और एनएमसी के सिलेबस के अकॉर्डिंग, अपडेटेड सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। फिर देखिए, हाँ फिजियोलॉजी में दो चैप्टर ही डिलीट हो गए तो वहां से क्वेश्चन कभी नहीं आएगा। लेकिन जैसे प्लांट एनाटॉमी है, अब इसमें पूरा लिख रखा है, लेकिन जो नई NCERT उसमें सेकेंडरी को तो ऐसा कुछ भी नहीं दे रखा है, तो थोड़ा टच करना पड़ेगा। फिर भी बच्चों पहली साल है, सराउंडिंग कुछ चीजें अपन को पढ़ के रखनी पड़ेगी, पता नहीं एग्जामिनर कब क्या क्वेश्चन दे दे या पीवाईक्यू में से दे दे, तो बच्चों अपन को तो हर तरीके से तैयार रहना है, क्योंकि बायोलॉजी में अपन को 360 आउट ऑफ 360 गेन करने हैं, 360 नंबर लेने हैं। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि CLC की टेस्ट सीरीज के साथ अगर आप रहते हैं, लाइन टू लाइन NCERT पढ़ते हैं, समरी पढ़ते हैं, NCERT एग्जाम्पलर पढ़ते हैं, तो निश्चित तौर पे आपके क्वेश्चन ये मार्क्स आएंगे। और बच्चों सफलता केवल निरंतर पढ़कर, नॉर्मल सा है, कितने सारे चैप्टर डिलीट हो गए हैं, और सफलता बस दिल के अंदर एक जुनून अगर आप पैदा कर लें और आप समझ सकते हो कि ऐसा खून आप में हो, उबालो, ऐसा खून आप में हो तो निश्चित तौर पे सफलता आएगी। और सूरज की तरह चमकना है तो सूरज की तरह तपना भी है। और सीधी सी बात है बच्चों कि अपन मान लेते हैं कभी-कभी सराउंडिंग नेगेटिविटी से, तो मान लो तो हार है, लेकिन ठान लो तो जीत है। तो CLC संग आइएगा आज बायोकेम 3, यानी अपन जो फंजाई के बाद एल्गी, ब्रायो, टेरेडो, जिम्नो, यानी जो प्लांट किंगडम है, इस चैप्टर को अपन पूरा करते हैं, आज का पेपर सॉल्यूशन करते हैं। तो देखिए बच्चों, और किस टॉपिक से क्या क्वेश्चन लिए गए हैं, टैक्सोनॉमी, एल्गी, देखो एल्गी जो भी हैं तो एल्गी पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। पीवाईक्यू में आप देखिएगा एल्गी पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी ब्राउन एल्गी का स्टोर फूड आ जाता है, कभी सेलवॉल कॉम्पोजिशन आ जाता है, कभी रेड एल्गी का आ जाता है। दो तीन क्वेश्चन वहां से पीवाईक्यू में जरूर आ जाते हैं। इसी प्रकार ब्रायोफाइट्स से क्वेश्चन हैं, टेरिडोफाइट्स से क्वेश्चन हैं, जिम्नोस्पर्म से क्वेश्चन है, और मिसलेनियस का मतलब होता है कि एक से ज्यादा चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। और फाइव किंगडम या जो भी टैक्सोनॉमी का इंट्रोडक्शन, उसको जो फ्रेम किया गया आर्टिफिशियल और नेचुरल क्लासिफिकेशन, वहां से भी कुछ क्वेश्चंस एक आधा लिया गया है। तो देखिए स्टूडेंट, अपन पेपर पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर यहां देखिएगा, फर्स्ट की बात अपन करेंगे बच्चों। In which of the following which set of green algae, यहां पूछा गया कि निम्न में से कौन सा हरे शैवालों का समुच्चय है। तो देखिए NCERT की जो शैवालों में लास्ट लाइन है हर क्लास की, जैसे क्लोरोफाइसी ग्रीन एल्गी है, फियोफाइसी ब्राउन एल्गी है, रोडोफाइसी रेड एल्गी है, तो वहां एग्जांपल्स दिए गए हैं। आपको पता है बच्चों कि ग्रीन एल्गी का पूछा तो ग्रीन एल्गी में जो यूनिसेलुलर फॉर्म होती है Chlamydomonas flagellated, Chlorella non flagellated, colonial form Volvox, filamentous unbranched तंतु में अशाखित यूलोथ्रिक्स स्पाइरोगायरा और फिलामेंटस ब्रांच क्लेडोफोरा या कारा। यस, अब देखिएगा पहला option Ectocarpus, Dictyota, Laminaria, Sargassum and Fucus, तो ये तो ब्राउन एल्गी का हो गया, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। फिर देखिए Chlamydomonas, Volvox, Ulothrix, Spirogyra, but ये फ्यूकस यहां पर ब्राउन हो गया, तो ये भी नहीं हो सकता। फिर देखिए क्लेमाडोनास, वोल्वोक्स, पोलिसाइपोनिया और पोरफाइट, तो ये भी नहीं हो सकता। क्लेमाडोनास, वोल्वोक्स, स्पाइरोगायरा और यूलोथ्रिक्स, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। यस बच्चों, तो आंसर फोर हो गया। ऐसे आपको बहुत ध्यान से, अब इससे चार क्वेश्चन बना लो, ब्राउन एल्गी का सेट भी लिख लो, फियोफाइसी का, रेड एल्गी का सेट भी लिख लो, और आपको दिए है बच्चों। यस, और कैसा भी डाउट हो तो प्यारे बच्चों आप समझ सकते हो, पैराग्राफ का डाउट भेज सकते हो, CLC आपको हर तरीके से सजेस्ट करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Question number second, select right statement in reference brown algae. हाँ ये ध्यान रखना भाई, इन रेफरेंस ब्राउन एल्गी आपसे पूछा है, भूरे शैवालों के संदर्भ में सही कथन को आपको छांटना है। तो बच्चों देखो, the gametes are pyriform, pear shaped and bear two equal apical.
युग्मक पायरीफॉर्म नाशपाती आकार के होते हैं, दो समान शीर्षक, गलत बात। बेटा टेबल में दे रखा है कि जो ब्राउन एल्गी होते हैं उसके अंदर ये जो जूस पोर होते हैं, ये जूस पोर है और जूस पोर के अंदर ओनली टू फ्लेजिला है और वो एपिकली लेटरल अटैच्ड है और वन इज टिनसेल और वन इज स्मूथ, एक खुरदरा एक स्मूथ होता है और लेटरली अटैच्ड पार्श्व रूप से जुड़े दो असमान आपके कसाबिका होती है। तो यहां आपको दे दिया एपिकल और इक्वल, तो ये रॉन्ग हो गया। These possess chlorophyll A C carotenoid, यहां तक सही है, बट फाइकोएरिथ्रिन, तो बेटा फाइकोएरिथ्रिन तो आप जानते हो कि रेड एल्गी की बात होगी, लाल शैवाल की बात होगी। Yes, the protoplast contain in addition to plastid central located vacuole and nucleus. ये NCERT स्टेटमेंट है कि प्रोटोप्लास्ट में लवक के अतिरिक्त यानी प्लास्टिड तो है ही, सेंटर में स्थित रसदानी और केंद्रक भी होता है। तो आप समझते हो बच्चों क्वेश्चन जो थर्ड है वो सही है जा रहा है। Asexual reproduction in most brown algae by multiflagellated, तो ये बात गलत हो गई। जूस्पोर है ये करेक्ट है, लेकिन वो बाई फ्लैजिलेटेड होते हैं, जूस्पोर पर दो फ्लैजिला होती है और वो लेटरली अटैच अनइक्वल होती है, यानी पार्श्व रूप से जुड़ी दो असमान कसाबिका होती है। यस बच्चों, कितना मस्त क्वेश्चन है कि नहीं। शांति से आपको इसको क्लियर करना है, टेबल को याद करनी है। फिर भी कोई पैराग्राफ का डाउट हो तो nine four six one three five seven nine four six पे आपको बात कर लेनी है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number three, cytotaxonomy is based on, कोशिका वर्गीकी आधारित है। तो देखिएगा कि nucleic acid, chromosome number, alkaloids, nitrogen. तो आपको दे रखी कोशिका वर्गीकी गुणसूत्र की संख्या, आकार की इन पे तो बेसिस है। यस, तो गुणसूत्र संख्या की बात आपकी हो जाएगी। नेक्स्ट आप देखिएगा question number four, majority of red algae tend to grow in, अधिकांश लाल शैवालों की प्रवृत्ति किन क्षेत्रों में वृद्धि करने की होती है? प्यारे बच्चों, हरे शैवाल, स्वच्छ जलीय शैवालों का सबसे बड़ा समूह हरे शैवाल है। लवण जलीय, भाई भूरे शैवाल तो लवण जलीय ही होते हैं, और लाल शैवाल अधिकांशतः लवण जलीय और समुद्र के गर्म क्षेत्रों में, यानी warmer areas in sea, warmer areas in sea. बहुत अच्छा लाइन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और क्वेश्चन कभी फ्रेश वाटर का लार्जेस्ट ग्रुप आ जाए तो ग्रीन एल्गी है ही बच्चों। यस, तो यहां देखिएगा कि मैराइन एंड वार्मर एरिया आपका हो गया, तो फोर का क्या हो गया बच्चों, फर्स्ट आंसर हो गया कि नहीं हो गया, है ना, बाकी नहीं होंगी। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number five, all are economic importance of bryophyte except, किसके अतिरिक्त सभी ब्रायोफाइट का आर्थिक महत्व है? देखिए बच्चों, वैसे bryophyte have great ecological role, ये पारिस्थितिक रूप से महत्वपूर्ण होते हैं, अनुक्रमण और मृदा प्रदन को रोकना। ब्रायोफाइट में जनरली इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं होता, लेकिन एक स्पेगनम होता है, पीट मॉस, तो उससे सबसे निम्नतम श्रेणी का कोयला यानी लोएस्ट फ्यूल पीट आपको ऑब्टेंड होता है। इसके अलावा कॉटन की तरह यूज होता है, तो उसके अपन बात रही अपने बेनिफिट्स हैं। तो देखिएगा यहाँ पर पैकेजिंग मटेरियल ये इकोनॉमिक है, फ्यूल पीट ये भी इकोनॉमिक है, ट्रांसशिपमेंट ये भी इकोनॉमिक है ट्रांसपोर्टेशन में, बट आप जानते हो कि सक्सेशन, ये सक्सेशन ये इकोलॉजिकल है, ये क्या है, इकोलॉजिकल, तो आंसर फोर हो जाएगा। नेक्स्ट आप क्वेश्चन देखिएगा six, multicellular sporophytic phase is accepted in the life cycle of, कि बहुकोशिकीय बीजाणु अवस्था किसके जीवन चक्र में होती है भाई? तो आप समझ सकते हो कि जैसे एल्गी तक तो कोई मेनली स्पोरोफाइट ज्यादा है ही नहीं, ब्रायोफाइटा का मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट है, युग्मोद्भिद है, लेकिन अल्टरनेट जो स्पोरोफिटिक होता है फुट सीटा और कैप्सूल वो मल्टीसेलुलर है, but in bryophyte sporophyte depend on gametophyte, यानी बीजाणुद्भिद जो है वो युग्मोद्भिद पर निर्भर होता है प्यारे बच्चों। तो आप समझ सकते हैं यहाँ यूग्लेनॉइड यूनिसेलुलर फॉर्म है, डायटम यूनिसेलुलर फॉर्म है, ग्रीन एल्गी में भी स्पोरोफिटिक फॉर्म नहीं आती है, ब्राउन में, फ्यूकस में, पॉलीसाइपोनिया में पॉसिबल है। First time sporophytic multicellular bryophyta में, but main plant body gameto और अल्टरनेट स्पोरो था। और टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में तो मैन बॉडी स्पोरोफाइट और हाईली ऑर्गेनाइज्ड उस संगठित होती है, अल्टरनेट गैमेटोफाइट होता है। और ब्रायो और टेरिडो दोनों में गैमेटोफाइट फ्री लिविंग है, लेकिन जिम्नो और एंजियो में तो गैमेटोफाइट डिपेंडेंट ऑन स्पोरोफाइट है। ये सारी बातें खैर यहाँ पर इतना सा पढ़ना था, फुट सीटा कैप्सूल यानी ब्रायोफाइट्स आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number seven, which is an intermediate stage between protonema and leafy gametophyte. Protonema व पत्तियुक्त युग्मोद्भिद के बीच कौन सी एक अवस्था मध्यवर्ती होती है? ठीक है, तो आप भी जानते हैं कि भाई जैसे ब्रायोफाइट में स्पोरिक म्यूसिस के द्वारा स्पोर बनते हैं, बीजाणु बनते हैं एन, स्पोर का डायरेक्ट जर्मिनेशन प्रत्यक्ष अंकुरण से लीवरवर्ट का प्लांट बॉडी बन जाता है थैलस एंड राइजोइड्स, थैलस और राइजोइड्स, थैलस और मूलाभास, ठीक है, और ये भी एन और ये भी एन। और अब आप जानते हो कि स्पोर के जर्मिनेशन से फर्स्ट गैमेटोफाइट प्रोटोनीमा बने, और फिर आप जानते हो कि प्रोटोनीमा से क्या बने, लीफी गैमेटोफाइट, लीफी गैमेटोफाइट, तो फिर लीफी गैमेटोफाइट बने बच्चों, पर्णिल युग्मोद्भिद, यस और नो। तो ये प्रोटोनीमा से फिर उसके ऊपर बड स्टेज आती है, बड स्टेज से फिर आपका बनता है लीफी गैमेटोफाइट, पर्णिल युग्मोद्भिद आपका बनता है। तो यहां तो देखिएगा कि स्पोर के बाद भाई थैलोइड बॉडी तो लीवरवर्ट में, लेकिन आपने उससे पूछा है इंटरमीडिएट स्टेज बिटवीन प्रोटोनीमा, तो इसका मतलब मोस, तो मोस में आपकी बड कलिका आएगी, बड, यस। नेक्स्ट अपन देखते हैं question eight, answer the following question A B C and D by using the given diagram. दिए गए चित्र का उपयोग करते हुए निम्न प्रश्नों को ए बी सी तथा डी के उत्तर दीजिए। यस प्यारे बच्चों, यहां देखिएगा ए है नेम ऑफ प्लांट, तो बच्चों नेम ऑफ प्लांट ये सिलेजिनेला, ठीक है। उसके बाद है बी है प्लोइडी, तो प्लोइडी डिप्लोइड है। सी आपका है होमोस्पोरस और हेट्रोस्पोरस, तो हेट्रोस्पोरस है। और बच्चों फिर अपन बात करते हैं कि भी ये जो है कि which type event shown by this plant, इस पादप द्वारा किस प्रकार की क्रिया दर्शाई जाती है। तो आपको बताया कि ये विषम जो विषम बीजाणु होते हैं, यानी जो हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट है, ध्यान दीजिए स्टूडेंट, हेट्रोस्पोर टेरिडोफाइट की एक ट्रिक है M A double S I, मासी।
Marsilea, Azolla, Salvinia, Selaginella, Isoetes. Marsilea, Azolla, Salvinia, Selaginella, Isoetes. Yes, अब जो सिलेजिनेला है तो हेट्रोस्पोरस तो हो ही गए। हेट्रोस्पोरी टेरिडोफाइटा से स्टार्ट हुई थी। अपन एक स्टेटमेंट बोलते हैं, most of pteridophyte are hetero sorry most of pteridophyte are homosporous, अधिकांश टेरिडोफाइट समबीजाणुक हैं। Some pteridophyte are heterosporous, मासी। All gymnosperm and all angiosperm are 100% heterosporous. अब हेट्रोस्पोरी स्टार्ट हुई थी सीड नेचर के इनिशिएशन के लिए पहली नीड हेट्रोस्पोरी। फिर दूसरी आपकी वो थी कि जैसे आप जानते हो कि फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर ही zygote develop into young embryo inside female gametophyte. और थर्ड आपका था कि female gametophyte depend on parent sporophyte, कि मादा युग्मोदिक पैतृक स्पोरोफाइट से जुड़ा होना चाहिए, ये बात आपकी थी। अब आप जानते हो सिलेजिनेला के अंदर दो तो इजी वे में आ गए थे, लेकिन जो फीमेल गैमेटोफाइट था वो वेरिएबल पीरियड के लिए पेरेंट स्पोरोफाइट से अटैच था, यानी 100% अटैच नहीं था। तो प्रिकसर नेचर सीड का इनिशिएशन हुआ था, बट रियल एस्टेब्लिशमेंट जो जिम्नोस्पर्म में हुआ था। तो बच्चों यहाँ फिर भी बीजी स्वभाव का उद्भवन या इनिशिएशन ओरिजिन, तो देखिएगा यहाँ सिलेजिनेला, फिर ये डिप्लॉइड प्लोइडी गुणिता देखो द्विगुणित है ना, क्योंकि जड़ तना पत्ती टेरिडोफाइटा का मुख्य शरीर स्पोरोफाइट होता है, मैन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है, तो आप जानते हो कि टू एन है। प्लांट इज होमोस्पोरस या हेट्रोस्पोरस, तो हेट्रोस्पोरस सही। और which type of event shown by, तो ओरिजिन ऑफ सीड हैबिट। तो देखिएगा यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। क्लियर है, okay. Sporophyte plant body two N होती है, root stem and leaf. Clear. Next अपन करते हैं question number nine, identify the following figure A to D. NCERT के डायग्राम है बच्चों, पहचानने आपको, तो आइडेंटिफाई कीजिएगा। साल्विनिया है, Salvinia, heterosporous pteridophyte, aquatic, Azolla, Salvinia, तो ये साल्विनिया का डायग्राम है। ये डायग्राम आप समझते हो बच्चों फ्यूकस का है, और ये स्पेगनम है, स्पेगनम है, और ये जो गिंगो बाइलोबा आपका होता है। तो देखिए ऐसा ऑप्शन आप मिलाइएगा, साल्विनिया, फिर डिक्ट्योटा आ गया तो नहीं, साल्विनिया, फ्यूकस, स्पेगनम और गिंगो। तो आंसर क्या हो रहा है, second. Salvinia, Fucus, Sphagnum, diagram देख लोगे ना, बोलो। नेक्स्ट आप देखिएगा question number ten, identify the alga shown the figure and match. तो दिए गए सवाल को आपको पहचानना है बच्चों, आराम से दिख रहा है बच्चों, तो हिंदी वाले कहते हैं कि हिंदी में आराम से देखो दिख रहा है ना, ये सवाल दिख रहा है, पोरफायरा है, क्या है बच्चों, पोरफायरा। यस, अब करेक्ट मैच करो, तो आप जानते हो कि पोरफायरा ये लो, इसके अलावा कोई ऑप्शन है, ये, ये चलो है आप यहाँ पोरफायरा है, लेकिन यहाँ एपिकल। अब जानते हो कि रेड एल्गी की लाइफ साइकिल में तो कोई मोटाइल स्टेज होती नहीं है, कोई भी मोटाइल स्टेज नहीं होती है ना, तो उनमें एसेक्सुअल स्पोर में जूस स्पोर होते हैं, कभी भी नहीं होंगे, और उनके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो गैमेट है मेल गैमेट, वो कभी भी मोटाइल नहीं होंगे, नॉन मोटाइल होते हैं, क्योंकि फ्लैजिला उनकी लाइफ साइकिल में क्या होता है, एब्सेंट होता है। तो अब ये हो नहीं सकता, और लेमिनेरिया वैसे ही स्टोर फूड होता है नहीं, रेड एल्गी का फ्लोरिडियन स्टार्च होता है। देखो तीन इंफॉर्मेशन तैयार हो रही है। ये देखो पोरफायरा है, number of flagella in gamete तो वो कभी हो ही नहीं सकता, एब्सेंट है, बिल्कुल सही है। फ्लोरिडियन स्टार्च स्टोर फूड है, ये भी सही है, तीन। और ये पोरफायरा एडिबल एल्गा है, यानी खाने योग्य सेवाल है भाई ये, है ना। तो नेक्स्ट आप देखिए आंसर क्या हो गया, फोर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number eleven, how many organism in the list given below are considered as biological species. दी गई सूची में कितने हैं जो जैविक जाति माना जा सकता है? तो प्यारे बच्चों देखिएगा भाई, प्रोकैरियोट जो होते हैं उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पॉसिबल नहीं है, तो प्रोकैरियोट में ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है, तो फिर वो ट्रू बायोलॉजिकल स्पीसीज नहीं है, वहां काउंट नहीं की गई है। और वो यूकैरियोट जिनमें ब्रीडिंग की पावर नहीं है, इंटरब्रीड वो नहीं कर सकते, तो उनको भी आप समझ सकते हैं कि बायोलॉजिकल स्पीसीज नहीं कहा गया है। तो प्यारे बच्चों आप जानते हो, बट बाकी जो भी प्रोटिस्टन हैं, फंजाई हैं, चाहे प्लांट हैं, एनिमल हैं, तो देखिएगा कितनी बायोलॉजिकल स्पीसीज हैं। वन टू ये नहीं होगा क्योंकि प्रोकैरियोट है, थ्री ये नहीं होगा प्रोकैरियोट है, फोर ये नहीं होगा प्रोकैरियोट है, नोस्टोक, भाई नोस्टोक है ना बिना साइनोबैक्टीरिया तो है, यस। साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया नहीं होगा, Porphyra yes, Riccia yes, Funaria yes, Rhizobium नहीं होगा, प्रोकैरियोट है, और सिलेजिनेला यस, इकोलाई नहीं होगा। देखो बेटा आम हाथी हो जाएगा लेकिन बीजी नहीं होगा, माइकोप्लाज्मा नहीं होगा, और नोस्टोक नहीं होगा, और आप समझ सकते हो कि राइजोबियम नहीं होगा, सेलेजिनेला तो हो जाएगा, इकोलाई नहीं होगा। तो कौन कौन से नहीं होंगे, इधर मैं वो लगा देता हूं, ये नहीं होगा, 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 और ये नहीं होगा, और बाकी होंगी। तो आप समझ सकते हो कि one two three four five six seven eight, answer क्या हो गया, एट, थर्ड आंसर हो गया। मजा आया ना, शांति से आराम से करो। एक तो प्रोकैरियोट पे कोई भी हो, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, आर्की बैक्टीरिया, उन पे बायोलॉजिकल कंसेप्ट लागू नहीं होता है, उसको अपन वो फॉलो नहीं करते हैं, उनमें आपस में ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इसी प्रकार आप समझ सकते हो कि यूकैरियोट में कुछ एग्जांपल जो है यहाँ है नहीं, बाकी यूकैरियोट जो होते हैं उनमें ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number twelve, select the correct statement for given figure, find out the correct option from option given below. इस डायग्राम को देखो, गिंगो बाइलोबा है, नीचे दिए गए खतरों में से आप विकल्प को चयन करना है। Seed are covered fruit wall नहीं, क्योंकि बेटा फ्रूट तो केवल एंजियोस्पर्म का करेक्टर है, ये जिम्नोस्पर्म है। मेल गैमेट आर मोटाइल, हाँ ये हो सकता है। Presence of vessel, no, gymnosperm में वेसल ऑलमोस्ट में एब्सेंट होता है, कुछ जिम्नोस्पर्म में है। In some gymnosperm जो निटेल्स होते हैं, निटम वेलवेशिया, बाकी साइकेडोफाइटा और कोनिफेरोफाइटा में एब्सेंट होता है, साइकस में, पाइनस में, सिड्रस में, ये गिंगो में जो भी है। प्रेजेंस ऑफ नेक्ड सीड, ये करेक्ट है। तो यहाँ स्टेटमेंट कितने हो गए, और सेकंड एंड फोर, ये लो जी आंसर आपका हो गया। भाई बीज फल भित्ति से अवतरित नहीं हो सकते, नर युग्मक गतिशील हो सकते हैं, वाहिकाओं की उपस्थिति नहीं हो सकती क्योंकि अधिकांश जिम्नो में एब्सेंट, कुछ जिम्नो और अधिकांश एनजीओ में वेसल्स होती हैं, नग्न बीजी ये हो सकता है। ये लो आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा, how many characters resemble with siphonogamous plant. Siphonogamous बेटा ये क्या होता है, देखिएगा कि ब्रायो और टेरिडो के अंदर तो मेल गैमेट वाटर रिक्वायरमेंट होती है, वाटर इसेंशियल होता है, तब जाकर मेल गैमेट फीमेल तक पहुंचता है, है ना, मोटाइल होता है। लेकिन जिम्नो और एनजीओ में मेल गैमेट नॉन मोटाइल होता है, पोलन ट्यूब इसको फैसिलिटेट करती है, उसको बोलते हैं साइफोनोगेमी, सिफोनोगेमी। जैसे अपन जूडियोगेमी बोलते हैं, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा में मेल गैमेट जो वाटर से ट्रांसफर होता है उसको अपन बोलते हैं जूडियोगेमी, लेकिन अपन जिम्नो और एनजीओ में उसको अपन बोलते हैं सिफोनोगेमी, साइफोनोगेमी, ठीक है ना। तो ये आप समझ सकते हो कि वो नाल। अब यहां आप देखिएगा कि how many character resemble with siphonogamous plant, presence of triploid endosperm in all plant, नहीं, क्योंकि एंडोस्पर्म जो ट्रिप्लोइड एंडोस्पर्म तो सभी प्लांट में होता है, जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म में बोथ में, लेकिन एंजियो जो जिम्नोस्पर्म उनमें हैप्लोइड बिफोर फर्टिलाइजेशन फॉर्म हो जाता है, हैप्लोइड होता है, और एंजियोस्पर्म में आफ्टर फर्टिलाइजेशन तो वो ट्रिप्लोइड आपका होता है। यस, तो ऑल ऑल आते ही गलत हो गया, ठीक है। ऑलवेज हेटेरोस्पोरस ये करेक्ट है। फ्री लिविंग गैमेटोफाइट नहीं है, जिम्नो और एंजियो के अंदर gametophyte is not free living like bryopterido. In gymno और angio gametophyte depend on parent sporophyte और हाईली रिड्यूस्ड होता है कि भाई जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में अनावृत बीज और आवृत बीजों में युग्मोद्भिद स्वतंत्र जीवी नहीं होता है, जबकि वो पैतृक बीजाणुद्भिद पर निर्भर होता है और हासित होता है। यस, फिर कहते हैं synergid cell are found in female gametophyte of all siphonogamous, no, all नहीं होगा, वही एंजियोस्पर्म में ही होगा। जिम्नोस्पर्म में तो आप जानते हो कि भाई सिनर्जिड और ये एंटीपोडल और ऐसा कुछ नहीं होता है, वहां तो आर्किगोनिया बनती है एंडोस्पर्म के अंदर बिफोर फर्टिलाइजेशन, जो एंडोस्पर्म में फिर आर्किगोनिया डिफरेंशिएट होती है। यस, तो आप देखिएगा कि ये सारी बात आपके सामने हो गई। अब देखिएगा आपके सामने एक ही ऑप्शन आया, ओनली सेकंड, क्लियर। तो ये बात होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, fusion between one large non motile static female gamete and a smaller motile male gamete termed as. देखो बच्चों, दो सिमिलर गैमेट का फ्यूजन हो और वो मॉर्फोलॉजिकल सिमिलर और तो फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी क्लेमिडोमोनास में और नॉन फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी स्पायरोगायरा में दो बार NEET में क्वेश्चन आया। फिर अपन बात करें कि एनाइसोगेमी में दोनों मोटाइल होते हैं, बट एक स्मॉल होता है और एक लार्ज होता है, लेकिन ऊगेमी में वन जनरली मोटाइल और स्टेटिक, सॉरी मोटाइल और सेकंड आपका लार्ज और स्टेटिक होता है, जो ऊगेमस होता है, ठीक है। तो ये ऊगेमस का डेफिनेशन है कि one large non motile static जो एग होता है female gamete and smaller motile male gamete होता है, तो इसको अपन क्या बोलेंगे, ऊगेमस। अब ऊगेमस तो दो जगह है, ठीक है, बाकी तो आइसोगेमस एनाइसोगेमस है। अब ऊगेमस स्पायरोगायरा में तो कभी पॉसिबल ही नहीं, क्योंकि यहाँ तो नॉन फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी होती है, एकसाबिक समयुग्मक स्पायरोगायरा के अंदर, यानी दोनों युग्मक समान आकार के तो है ही हैं, साथ में एकसाबिक और है स्पायरोगायरा में। तो, तो फिर कौन, वॉल्वॉक्स में उगेमी 2018 का क्वेश्चन है, NEET 2018 का क्वेश्चन, NEET 2018 और उगेमी होती है। लो अपने क्वेश्चन को ऐसे इंक्लूड कर दिया। NEET 2018 का क्वेश्चन भी करा दिया कि वॉल्वॉक्स में उगेमी होती है, और उगेमी की डेफिनेशन NEET 2014 में, ए PMT 2014 में क्वेश्चन है वो भी करवा दिया। तैयार हुआ कि नहीं हुआ प्यारे बच्चों? ऐसे तैयार होगा। कोई भी कॉन्सेप्ट, कोई भी चीज हो तो हम आपके लिए हैं, हम आपके साथ हैं, हर तरीके से साथ है, मैं हर तरीके से प्योरली आपके साथ हैं। नंबर मैंने आपको बता दिया 9461357946। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा कि question number 15, which of the following statement is not correct, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ध्यान दीजिएगा कि Porphyra, Laminaria and Sargassum are used as food, बिल्कुल सही है, ये खाने योग्य है, एडिबल एल्गा है, सी फूड है। पोरफायरा, लेमिनेरिया, सार्गसम भोजन के रूप में किया जाता है, सही बात है। In Rhodophyceae zoospore are pyriform bear two flagella, गलत बात है। कहना कि यार रेड एल्गी की लाइफ में तो कोई मोटाइल स्टेज है ही नहीं, लाल शैवाल के जीवन में कोई चल संरचना है ही नहीं, तो बात ही नहीं करो ना यार, तो ये बात ही खत्म हो जाएगी। और फिर in sex organ in bryophyte multicellular, सही बात। Bryophyte usually occur in damp humid and shaded localities, ये भी बात है। ब्रायोफाइट प्राय नम, आर्द्र और छायादार स्थानों पर पाए जाते हैं, तो ये भी बात सही बात। आपसे पूछा कथन सही नहीं है, क्या पूछा है? नॉट करेक्ट नहीं पूछा है, नॉट करेक्ट पूछा है बच्चों, नॉट करेक्ट। यस। नेक्स्ट आप देखिएगा five kingdom classification not based on, पांच जगत वर्गीकरण निम्न में से किस पर आधारित नहीं है? तो प्यारे बच्चों देखिएगा body organisation, cell structure, gross morphology, mode of nutrition. शारीरिक जो आप जानते हो कि संगठन, कोशिका संरचना, सकल आकार की, तो देखिएगा यहाँ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है थैलस, यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर। अरे भाई फाइव बेसिस हैं, टाइप ऑफ सेल, कोशिका के प्रकार, प्रोकैरियोट, प्रोकैरियोट और eukaryote, all Monera prokaryote, remaining four क्या है, यूकैरियोट। फिर थैलस ऑर्गेनाइजेशन, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर, फिर मोड ऑफ न्यूट्रिशन, रिप्रोडक्शन और फाइलोजेनी। अब यहाँ ग्रोस मॉर्फोलॉजी का कोई मतलब नहीं है। थर्ड आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिएगा, in brown algae food is stored as, भूरे शैवाल में खाद्य पदार्थ संचित होता है।
प्यारे बच्चों लाल शैवाल, भाई सॉरी हरे शैवाल, green alga, green alga simple starch, brown alga, brown alga laminarin mannitol, red alga floridean starch. सारणी में याद करें, टेबल में याद करें, लेमिनेरियन मैनिटोल फर्स्ट ही आंसर है। ये सिंपल स्टार्च ग्रीन का है, फ्लोरिडियन स्टार्च रेड का है। बोलो फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट करो, common example of mosses is, तो फ्यूनेरिया, रोप मॉस है ना, granite moss Funaria, Polysiphonia red algae है, मार्केंसिया लिवरवर्ट है, तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, आंसर फर्स्ट है। In which of the following the plant body is differentiated into hold fast stipe lamina. तो आप जानते हो कि ब्राउन एल्गी के अंदर ये फ्रॉन्ड जो लेमिना है, ये आप समझ सकते हो कि स्टाइप, वृंत स्टाइप है, और दैट इज होल्ड फास्ट जो सबस्ट्रेटम से अटैच है। यस बच्चों, तो ये लीफी एल्गी है और यहाँ एयर ब्लैडर्स हैं, ये एयर ब्लैडर्स, ठीक है, ये एयर ब्लैडर्स हैं, ये एयर ब्लैडर्स हैं, ये तो ये बच्चों क्या है, फ्रॉन्ड, ये फ्रॉन्ड है। ये क्या है बच्चों, स्टाइप, ये स्टाइप है। और ये बच्चों क्या है, होल्ड फास्ट, ये होल्ड फास्ट है जो सबस्ट्रेटम से अटैच है, और ये लीफी एल्गी है, ब्राउन एल्गी। क्लियर। और आप समझ सकते हो कि ऐसे इनमें एयर वेसिकल्स होती है तो बोआंसी मतलब ऑक्सीजन फील हो जाती है तो ये सीधे खड़े रहते हैं, तो इनको समुद्री ताड़ मतलब सी पाम भी कह देते हैं अपन। और ये हंड्रेड मीटर तक हो सकते हैं कैल्प। यस, तो देखिएगा कि यहाँ लेमिनेरिया ही ब्राउन एल्गी है, ये मॉस है, ये टेरिडोफाइट है, ये भी टेरिडोफाइट है। यहाँ पूछा है कि ऐसा पादप का जहाँ स्थापनांग, वृंत और फलक हो, तो ये ब्राउन एल्गी का अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा, which of the following is not correct for Pinus. Pinus के लिए कौन सा सही नहीं है? तो ब्रांच स्टेम सही है, पाइनस सिड्रस में ब्रांच स्टेम ही होता है, पाइनस और सिड्रस में, और साइकस में अनब्रांच, वो अच्छा क्वेश्चन हो गया। कोरेलर रूट साइकस में होती है, मोनोसिस स्पोरोफाइट, हेटेरोस्पोरस प्लांट। तो बच्चों नॉट करेक्ट फॉर पाइनस, तो देखिएगा यहाँ कोरेलर रूट नहीं है भाई, ब्रांच स्टेम पाइनस सिड्रस में होता ही है, परवाल मूल साइकस में होती है, साइकस में, और ये मोनोसियस होता ही है। अच्छा क्वेश्चन है, हेटेरोस्पोरस होता ही। दो हज़ार अठारह में आया कि पाइनस मोनोसियस है और साइकस डायोसियस है। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा, ये डायग्राम बच्चों कारा का है, कारा का, तो आप आ जाइएगा कि कारा ग्रीन एल्गा है, तो Chara green alga chlorophyll A B pigment, यही बैठ रहा है। ये क्यों नहीं बैठ रहा है, रेड एल्गी है ही नहीं है। ये क्यों नहीं बैठ रहा है, वोल्वोक्स है ही नहीं है। ये क्यों नहीं बैठ रहा है, ब्राउन एल्गी थोड़ी ना है। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा, match list first with second, सूची एक को दो से आप सुमिलित कीजिए प्यारे बच्चों। तो यहाँ देखो सिलोटम सिलोप्सिडा, सिलेजिनेला, ये सॉरी सॉरी सिलेजिनेला लाइकोप्सिडा, तो सिलेजिनेला लाइकोप्सिडा, इक्विसिटम स्पिनोप्सिडा और एडिएंटम टेरोप्सिडा, फर्न। अरे भाई टेरिडोफाइटा में सिलोप्सिडा, साइलोटम क्लास जो होती है, लाइकोप्सिडा में सिलेजिनेला और आपका लाइकोपोडियम आता है, लाइकोपोडियम होमोस्पोरस और सिलेजिनेला हेटेरोस्पोरस आता है नहीं आता है। और आप समझ सकते हैं कि स्पिनोप्सिडा हॉर्सटेल में इक्विसिटम आता है और टेरोप्सिडा में कौन आते हैं, फर्न आते हैं। मिला दीजिएगा आराम से, आंसर आ जाएगा आपका। तो देखिएगा यहाँ कौन सा आंसर आएगा कि ए ये तो सेम है, सी में, तो यहाँ सी देखो, सी में क्या आएगा, फोर आएगा, ठीक है ना, तो सी में फोर आएगा, सी में फोर यही है। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा, given below are two statement, one is labelled as assertion and the other is labelled as reason. Assertion reason का क्वेश्चन है, ए आर क्वेश्चन है बेटा, है ना, कथन और कारण का। तो देखिएगा कि यहाँ है द जिम्नोस्पर्म आर हेटेरोस्पोरस, बिल्कुल सही है, ऑल जिम्नोस्पर्म आर हेटेरोस्पोरस, सभी अनावृत बीजी विषम बीजाणुक होते हैं और आवृत बीजी भी। Gymnosperm produce two kind of spore, mega large and micro small, ये भी एकदम सही है। तो यहाँ आप जानते हो फोर्थ आंसर हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है, एक्सप्लेनेशन भी है। नेक्स्ट आप देखिएगा, which of the following statement are not correct with respect brown algae. फिर आपका आगे भूरे सवाल के संदर्भ में आपको बताना है जो करेक्ट नहीं है, नॉट करेक्ट है, सही नहीं है, इस पर बेटा ध्यान दिया करो, यहां से मिस्टेक मत कर दिया करो। सही है कि नहीं है, क्या इनकरेक्ट है, असत्य है, करेक्ट है, क्या पूछा है। तो देखो they are found primarily in marine habitat, ये तो करेक्ट है, वो तो समुद्री आवासों में पाए जाते हैं, लवण जलीय होते हैं। They show great variation in size form, ये भी सही है, आकार आमाप में अत्यधिक विविधता दर्शाते हैं, साइज फॉर्म में वेरिएबिलिटी शो करते हैं। They usually reproduce asexually non motile spore, ये गलत हो गया, मोटाइल होते हैं जू स्पोर वहां तो अभी बताया ना वो laterally attached. Common member of this group Spirogyra Laminaria, ये भी गलत हो गया। तो आपसे पूछे गलत, तो गलत कौन से हो गए, सी और डी, ये लो सी डी गलत हो गई। अगर आप देखो दो क्वेश्चन बन गए, सही पूछता तो चौथा आंसर हो जाता, गलत पूछा है तो नोट करते ये थर्ड आंसर हो गया। तो आंसर भी है भी, वहां पर भ्रमित हो सकते हैं, ये भी ध्यान देना। नेक्स्ट आप देखिएगा, सॉरी सॉरी यार पीछे गए, हाँ 25 question, given below two statement, नीचे दो खत्म गए, फिर ए आर के क्वेश्चन है, यानी बेटा ए आर का क्वेश्चन, मैच द कॉलम का क्वेश्चन, स्टेटमेंट का क्वेश्चन, इनकरेक्ट का या नॉट करेक्ट का क्वेश्चन, करेक्ट का क्वेश्चन का सब बातें आपकी ध्यान रखी गई। 21, 22, 23 का जो NEET का पेपर है, फॉर्मेट है, एनएमसी नेशनल मेडिकल कमीशन है, पूरी बातें आपकी ध्यान रखी गई है। तो ध्यान दीजिएगा, in pteridophytes the main plant body sporophyte which differentiate into foot seta capsule, गलत बात, फुट सीटा कैप्सूल तो ब्रायोफाइटा का है, टेरिडोफाइटा तो मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है जो रूट, स्टेम और लीफ टू एन, जबकि ब्रायोफाइटा में मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट है, मुख्य पादप का युग्मोद्भिद है। अल्टरनेट आपका आता है फुट सीटा कैप्सूल, तो यस और नो। अब देखिएगा कि the sporophyte in mosses more elaborate than the liverwort. हाँ, जो बच्चों ब्रायोफाइट्स में, in bryophytes lower bryophyte liverwort, higher bryophyte mosses, तो लिवरवर्ट के अंदर जो स्पोरोफाइट है वो जनरली थोड़ा कम डेवलप है, जबकि मोसेज में 100% फुट, सीटा और कैप्सूल में डिफरेंशिएट है। तो ये स्टेटमेंट सेकंड सही है। अब both statement first and second are incorrect नहीं, statement first is correct but statement second is incorrect, yes. Statement first is incorrect but second is correct, ये थर्ड आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 26, तो यहाँ भी गलत मिलान को चयन आपको करना है कि green algae presence of pyrenoid starch starch reserve food, ये बिल्कुल सही है भाई। हरे शैवाल भी ये पायरेनोइड भी है और संचित भोजन को भी स्टार्च है। ये रेड एल्गी तो है पोलिसाइफोनिया, प्रेजेंस ऑफ फाइकोरिथ्रिन पिगमेंट, तो ये भी सही है भाई। फिर ग्रीन एल्गी है, ये गलत है। आपसे क्या पूछा है, सॉरी इनकरेक्ट पूछा है, इनकरेक्ट पूछा तो देख लो ये सही है, ये सही है और ये भी सही है। Brown algae two flagella zoospore, ये भी सही है, तो ये गलत हो गया कि नहीं हो गया? आराम से डायग्राम देखो NCERT के अंदर, हाँ या ना। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 27, find the correct statement, सही कथन पहचानिए। Volvox and Fucus show isogamy whereas Ulothrix and Spirogyra show oogamy. Volvox और फ्यूकस समयुग्मकी, जबकि यूलोथ्रिक्स और स्पायरोगायरा अंडयुग्मकी दर्शाते हैं। तो ये बच्चों आप समझ सकते हैं कि गलत बात हो गई कि नहीं हो गई, क्योंकि स्पायरोगायरा उगेमी कभी कर ही नहीं सकता। स्पायरोगायरा में तो आप जानते हो, अभी बताया था नॉन फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी, हाँ या ना। तो बच्चों आप जानते हो इस प्रकार ये बात है, और वोल्वोक्स और फ्यूकस में उगेमी होती है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। Red algae have a dominant pigment R phycoerythrin सही है। Brown algae produce gamete with two equal lateral two equal lateral flagella, तो आप समझ सकते हैं कि ये भी गलत है। Carrageen is obtained from Gelidium Gracilaria, हाँ यहाँ बच्चों थोड़ा ध्यान देना, कैरागीन जिलेडियम ग्रेसिलेरिया, बच्चों जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया रेड एल्गी है, उनसे एगार अगार ऑब्टेन्ड होता है। जिलेडियम ग्रेसिलेरिया से क्या ऑब्टेन होता है? एगार अगार, समझ रहे हो ना, जो जेली लाइक सब्सटेंस है। आपको मैं बता दूं कि ये जो कैरागीन है, कैरागीन, ये कैरागीन तो बच्चों कैप्सूल कवरिंग में जो अपन कड़वी, मतलब बहुत ही ज्यादा शोर टेस्ट में होती है, कड़वी या बदबूदार दवाइयां होती है उनकी मतलब पैकेजिंग में यूज होता है कैरागीन। तो तो कैरागीन प्राप्त होता है कॉन्ड्रस क्रिप्सस से, कॉन्ड्रस कॉन्ड्रस क्रिप्सस, ये एक रेड एल्गी होता है, आप सर्च करना। एंड तो बच्चों यहाँ देखो कि भाई जो स्टेटमेंट सही है ना, वो सेकंड स्टेटमेंट ही सही है, करेक्ट पूछा आपसे, ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है।
हो गया ना, क्लियर है ना। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर, सॉरी नेक्स्ट आप देखिएगा question number 28, select the correct statement, सही कथन को पहचानो। क्लेमाडोनास एग्जिबिट आइसोगेमी, इजी में कर सकता है, वाइल फ्यूकस ओगेमी। भाई क्लेमाडोनास की एक आधी स्पीसीज एनाइसो या ओगेमी भी दर्शा सकते हैं, लेकिन जनरली क्लेमाडोनास आइसोगेमी करता है फ्लैजिलेटेड और स्पाइरोगायरा नॉन फ्लैजिलेटेड। भाई कसाबिक आइसोगेमी, कसाबिक संयुग्म की क्लेडोनास और अकसाबिक संयुग्म की स्पाइरोगायरा, और यहाँ फ्यूकस उगेमी, सही बात है। Isogamete are generally similar in structure, function, behaviour, same ही होते हैं, प्लस माइनस बाद में जरूर हुए नर मादा, लेकिन इनिशियली जो आइसोगेमी आई थी उसमें आकार की समान ही थे, मॉर्फोलॉजिकल या जो भी फंक्शनली भी एक बार तो समान थे, बाद में वो डिफर भी हुए थे। बट ये दो स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे, और ये दो दो स्टेटमेंट स्टेटमेंट है, ये isogamete differ either in structure, ये भी गलत हो जाएगा। Oogamy female gamete is smaller, ये गलत हो गया ना, मादा युग्मक थोड़ा ही छोटा होता है। आपको उगेमी की पूरी परिभाषा बता दी पीछे क्वेश्चंस में, बोलो तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ स्टेटमेंट आपसे पूछे करेक्ट, तो ये आपके ए बी हो गया। यस, नेक्स्ट देखिएगा question number 29, read the following statement, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। हाँ ना बच्चों, निम्न कथनों को पढ़िए। तो देखिए, और सही कथन को आपको पहचानना है। नीचे क्या दिया गया है कि all these information related with group, किस ग्रुप के साथ है, सॉरी किस ग्रुप के साथ ये सूचनाएं हैं। तो देखिए possess chlorophyll A C, carotenoid and xanthophyll, भाई ये तो ब्राउन एल्गी लग रहा है। Cell wall usually covered by gelatinous coating algin. बेटा मेन कंपोनेंट होता है एल्गी में, सेल वॉल में cellulose, cellulose plus pectose green algae, cellulose plus poly non sulphur ester algin brown algae, cellulose plus polysulphur ester, यानी आप समझ सकते हो जो कैरागीन है वो किसमें, रेड एल्गी और एगार एगार, यस और नो। अब ये चीज है ब्राउन एल्गी जो उनको इंजरी से बचाती है, भाई आघातों से बचाती है। Gamete are pyriform bear two laterally attach flagella, नाशपाती आकार युग्मक पार्श्व रूप से जुड़ी फ्लैजिला, तो laterally attach two unequal. Yes, member are found in primary marine habitat. पहले भी ये सारे क्वेश्चन आ गए, ये सारे फियोफाइसी ब्राउन एल्गी से आंसर फर्स्ट हो गया। गजब का क्वेश्चन है, गजब का। नेक्स्ट आप देखिएगा, agar agar which is used in culture media due to its high capacity of water imbibition obtained from. Agar agar जिसका उपयोग संवर्धन माध्यम में इसकी उच्च जल अंतःचूषण क्षमता के कारण किया जाता है, किससे प्राप्त होता है? तो जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया। अब देखो ये आ गया ना कॉन्ड्रस, इससे तो कैरागीन होता है, ये आ गया ना ये लो कॉन्ड्रस क्रिप्सस, इससे तो कैरागीन होता है। लेकिन एगार एगार किससे होता है? जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया। सीबीएसई 2009, APMT 2014 और बाद में भी NEET में 2018 में क्वेश्चन आया हुआ है, तीन तीन बार। नेक्स्ट आप कीजिएगा 31, आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, असत्य कथन को पहचानिए। In plants growth by cell division occur continuously throughout life span, clear. In animals growth seen only up to certain age, correct correct. Non living object also show extrinsic growth, correct. In majority of higher organism growth reproduction inclusive, no.
बेटा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में सेल डिवीजन रिप्रोडक्शन है, तो in unicellular organism growth and reproduction both are synonym and mutually inclusive, but in multicellular both are different and mutually exclusive. तो ये आपका गलत हो गया ना, असत्य कथन फोर। नेक्स्ट आप देखिएगा बच्चों, नेक्स्ट आप देखिएगा thirty two question, brown algae characterise by presence of, ये लो, ये पहले ही आ गए भाई, fucoxanthin, pigment fucoxanthin, clear. Next आप कीजिएगा thirty three, in artificial system gave equal weightage to vegetative and sexual characteristic, this is not acceptable because often. कृत्रिम प्रणाली में कायिक और लैंगिक लक्षणों को समान महत्व दिया, परंतु ये वर्ग स्वीकार्य नहीं था क्योंकि जो कायिक लक्षण है वो वातावरण से आसानी से प्रभावित हो जाते हैं, जबकि एंजियोस्पर्मिक अपन फैमिली बनाते हैं तो टैक्सोनॉमिक कैरेक्टर होता है फ्लोरल कैरेक्टर, फ्लोरल कैरेक्टर को पुष्पी लक्षणों को ज्यादा महत्व दिया जाता है क्योंकि वो कंजर्व होते हैं, वातावरण से कम प्रभावित होते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ये बात आपकी हो गई, फर्स्ट आंसर। सेकंड आप देखिएगा, नेक्स्ट सेलेक्ट एररनेस इनकरेक्ट पेयर, गलत युग्म को आप छांटो, यहाँ पेयर को छांटना है, इनकरेक्ट पेयर को, है ना। Eudorina anisogamous type of sexual reproduction, Volvox oogamous type of reproduction सही है, Polysiphonia isogamous type of sexual reproduction, Polysiphonia में समयुग्मी गलत बात बेटा, पोलीसाइफोनिया रेड एल्गी है और पोलीसाइफोनिया में हालांकि मेल गैमेट मोटाइल नहीं होता है, फिर भी जैसे उसको ट्राइकोगाइन से फैसिलिटेट किया जाता है तो उगेमी कंसिडर्ड की जाती है। तो यहां से पूछा है इनकरेक्ट, तो आपका ये आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा thirty five, given below is the diagram of organism, identify the part label A B C D, select, है ना बच्चों। तो देखो ए बी को यहां दे दिया, डी को ये दिया है। देखो बच्चों ये मोसेज है और मोसेज में ये गैमेटोफाइट है, ये गैमेटोफाइट है, तो गैमेटोफाइट में ये राइजोइड्स हैं, ये स्टेम लाइक है, यहाँ लीफ है स्पाइरली अरेंज। देखो ये मूलाभास है, ये तनासम है और ये सर्पिल एक्सिस पे ये लीव्स अरेंज है, इरेक्ट है ये। अब ये गैमेटोफाइट है, मैच्योर हो गया, सेक्स ऑर्गन आ जाएंगे, एंथ्रीडिया आर्किगोनिया, फिर male gamete antherozoid, archegonium egg cell, antherozoid egg cell से फ्यूज होगा तो zygote, first cell of sporophyte, बीजाणुद्भिद की पहली कोशिका, फिर वो डेवलप ऑफ फुट सीटा कैप्सूल। तो ये अपन बात रखें कि आपका डेवलप होता है फुट सीटा और कैप्सूल, ये फुट, ये सीटा और ये कैप्सूल। तो देखिएगा कि ये तो यहाँ फुट है, ये सीटा है, ये कैप्सूल है, लेकिन ये क्या आपका गैमेटोफाइट है। तो यहाँ डी में गैमेटोफाइट, लेकिन सी, तो सी क्या है, लीव्स है, ठीक है। और फिर आपका बी क्या है, फुट नहीं, ये सीटा है, सीटा। तो देखो ये आपका आंसर आएगा, गैमेटोफाइट, लीव्स, सीटा और कैप्सूल, और ए क्या है, कैप्सूल। तो गैमेटोफाइट पे स्पोरोफाइट होता है और in bryophyte sporophyte depend on gametophyte. मस्त, फोर आंसर आपका आ गया, गजब का क्वेश्चन। नेक्स्ट आप देखिएगा, bryophytes are also called amphibian of plant kingdom. आपके NCERT की लाइन है एज it कि ब्रायोफाइट को आप पादप जगत के जल स्थलचर यानी एम्फीबियन क्यों कहते हैं? भाई ये एम्फीबियन क्यों कहा आपने?
ब्रायोफाइट का, क्योंकि these plant can live in soil, can can यानी एबिलिटी है बेटा, योग्यता है कि ये भूमि में, स्थलीय भूमि में आराम से जीवित रह सकते हैं, लेकिन इनको निषेचन के लिए किसकी आवश्यकता होती है, जल की। यस बच्चों, तो यहाँ देखो ए और आर दोनों सही है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, तो आप समझ सकते हैं both A and R correct. ये आपका आंसर हो गया कि नहीं हो गया। नेक्स्ट आप देखिए, सॉरी नेक्स्ट आप देखिएगा question number 37, asexual reproduction liverwort take place. भाई लिवरवर्ट में अलैंगिक जनन होता है, तो भाई आप ही जानते हो, या तो आप जानते हो कि वहां पर फ्रेगमेंटेशन या गेमी, फ्रेगमेंटेशन या गेमी लिवरवर्ट में, यस, बाकी पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट आप देखिएगा कि भी in bryophyte during sexual reproduction male and female sex organ are produce on different thalli, then this condition known as. Bryophyta में लैंगिक जनन के दौरान यदि नर और मादा लैंगिक भिन्न भिन्न थैलाई पे होते हैं, अरे भाई सेम थैलाई पे हो जाए रिक्सिया में तो मोनोसिस, साइकस में मेल और फीमेल थैलस अलग अलग है, एन थ्री डी फोर से एन थ्री डी अलग पे अटैच है और आर्किगोनिया फोर से आर्किगोनिया अलग पे है। तो बच्चों यहाँ तो क्या है कि भाई भिन्न भिन्न थैलाई पे हो तो क्या होगा, डायोसियस, हाँ या ना, साइकस, सॉरी आपका मार्केंसिया। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा 39, the branch of taxonomy which based on cytological information, chromosome, तो पहले आ गया साइटोटैक्सोनॉमी, बोलो साइटोटैक्सोनॉमी हो गया। नेक्स्ट देखिएगा बच्चों 40, Spirogyra differs from Fucus former lack, Spirogyra Fucus से भिन्न है क्योंकि किसकी कमी होती है, तो क्लोरोफिल ए नहीं दोनों में है, आ, क्योंकि क्लोरोफिल ए भी है यहाँ ए सी, लेकिन ए तो दोनों में है ना, फ्लेजिलेटेड मेल गैमेट, यस स्पायरोगायरा में कभी भी कोई चल अवस्था नहीं होती स्पायरोगायरा में भी, यस। और आप जानते कि नॉन फ्लेजिलेटेड तो हो जाए थैलोइड, मतलब स्पायरोगायरा को आपको डिफर, डिफर पूछना है। नेक्स्ट आप देखिएगा select the odd one in reference of life cycle pattern of algae, शैवालों के जीवन चक्र के संदर्भ में विषम को आप चुनिए बच्चों। तो आप जानते हो देखो बच्चों ये स्पायरोगायरा, ये वोलवॉक्स, ये क्लेब्रा, ये तो ग्रीन एल्गी हैं, इनमें तो जाइगोटिक में हैप्लोन्टिक है, और वैसे ग्रीन एल्गी में हैप्लोन्टिक ही और फंजाई में भी हैप्लोन्टिक होता है, लेकिन ब्राउन एल्गी में फ्यूकस एक एक्सेप्शन है डिप्लोन्टिक, बाकी हैप्लोडिप्लोन्टिक, चाहे वो लेमिनेरिया हो, चाहे आप समझ सकते हो कि पोलीसाइफोनिया रेड एल्गी हो, हैप्लोडिप्लोन्टिक होता है। तो अब यहाँ आपको ओल्ड को सिलेक्ट करना तो फ्यूकस हो जाएगा कि वहां डिप्लोन्टिक आपका है। नेक्स्ट आप देखिएगा in gemmae of Marchantia has 15 chromosome, then the number of chromosome in zygote, rhizoidial cell and spore. देखिए बच्चों मार्केंसिया में गेमा, ये जो मार्केंसिया का डोर्सी वेंट्रल थैलस होता है, तो डोर्सी वेंट्रल थैलस की इसे डोर्सल सरफेस के ऊपर आपका इसे गेमा होता है, ठीक है। अब ये गेमा होता है तो गेमा जो एक रिसेप्टिकल होता है, और गेमी मल्टीसेलुलर एसेक्सुअल बड आपकी होती है, यस। अब डोर्सल सरफेस पे होती है, तो ये गैमेटोफाइट प्लांट बॉडी तो एन है, तो एन बराबर अगर 15 है तो जाइगोट में 30 होंगे, और आप समझ सकते हो कि राइजोडियल सेल में 15 ही होंगे, और आप समझ सकते हो स्पोर, तो स्पोर हैप्लोइड स्पोर से तो डेवलप हुआ ही। Spore is the first cell of gametophyte, spore is the first cell of gametophyte, युग्मोद्भिद की पहली कोशिका है, तो वहां तो 15 है ही। तो आप समझ सकते हैं कि ये 30 के बाद 15 15, क्लियर। तो ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 43, which of the following feature is not correct for the gymnosperm. सभी अनावृत बीजियों के लिए निम्न में से कौन सी विशेषता सही नहीं है? तो आप देखते हैं कि दे आर हेटेरोस्पोरस, भाई सारे जिम्नोस्पर्म हेटेरोस्पोरस है, ऑल जिम्नोस्पर्म आर हेटेरोस्पोरस, और दे एग्जिबिट डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल, और आप जानते हो डोमिनेंट फेज इज स्पोरोफिट, और गैमेटोफाइट इज इंडिपेंडेंट स्पोरोफाइट। तो देखो ये विषम बीजाणु होते हैं, द्विगुणित जीवन चक्र होता है, बीजाणु भी इनकी प्रभावी अवस्था है, यस। और आप जानते हैं कि युग्मोद्भिद बीजाणुद्भिद से क्या है, स्वतंत्र होता है, यस बच्चों। तो आप जानते हो गैमेटोफाइट कभी फ्री लिविंग नहीं होगा, ये नहीं है भाई, नॉट करेक्ट, तो आंसर होगा ना 4, क्योंकि गैमेटोफाइट तो जिम्नो और एनजीओ में तो डिपेंडेंट होता है पेरेंट स्पोरोफाइट। नेक्स्ट आप देखिए प्यारे बच्चों, read the following 4 statement A to D. तो in gymnosperm female gametophyte is represent by megasporophyll. अनावृत बीजों में मादा युग्मोद्भिद का प्रतिनिधित्व गुरु बीजाणु पर्ण द्वारा, मादा युग्मोद्भिद गलत बात, गुरु बीजाणु पर्ण तो उनके अंदर आप जानते हो कि जो स्पोरोफाइट प्लांट बॉडी पे आएगी, भाई गैमेटोफाइट थोड़े होगा वो। और आप जानते हो in Selaginella the gametophytic plant body possess rhizophore, और हाँ बिल्कुल सॉरी स्पोरोफिटिक बॉडी लेती है, क्योंकि सेलेजिनेला में तो रूट स्टेम लीफ है ना, वहां पे राइजोफोर होते हैं। और आप जानते हो origin of seed habit can be traced in Selaginella, clear. Antheridiophore and archegoniophore are present in Marchantia, बिल्कुल ये भी सही है। कितने खतरनाक बच्चों सही हैं, ध्यान से दोबारा आना। Gymnosperm female gametophyte is represent by megasporophyll, गलत। In Selaginella the gametophyte plant body possess rhizophore, गलत। Origin of seed can be traced in Selaginella, yes. Antheridiophore and archegoniophore are present in Marchantia, yes. तो टू स्टेटमेंट करेक्ट है बेटा, और क्या है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 45, which of the following is odd in reference of bryophytes. Bryophyte के संदर्भ में कौन सा एक विषम है? तो बच्चों ऑल ब्रायोफाइट आर होमोस्पोरस, सभी ब्रायोफाइट होमोस्पोरस हैं। Some pterido are hetero but most of pterido homo, और जिम्नो और एनजीओ कंप्लीटली क्या है, हेट्रो है। तो यहां देखिएगा कि हेट्रोस्पोरस नहीं हो सकता क्योंकि सारे ब्रायोफाइट समबीजाणु का बेटा है ना, विषम हो ही नहीं सकता। ब्रायोफाइटा में एक ही टाइप का स्पोर बनता है, चाहे वो थैलस राइजोइड बनाए या फिर प्रोटोनिमा बनाए, है ना। और embryo formation, yes first time embryo formation bryophyte में हुआ था, फर्स्ट एम्ब्रियोफाइट्स हैं, पहले भ्रूण वाले हैं। गैमेटोफाइट प्लांट बॉडी, यस, और उगेमी आपके दर्शाते हैं, बिल्कुल ये भी सही है। तो ये सारे सही हैं, पहला आपका गलत हो ही गया, विषम पूछा आपसे, बोलो भाई। नेक्स्ट आप देखिएगा स्ट्रोबिलाई और कोन आर फाउंड इन, स्ट्रोबिलाई और शंकु किसमें पाए जाते हैं? सिलेजिनेला इक्विसिटम, सिलेजिना एजोला, तो इसमें नहीं हो सकता, इसमें नहीं हो सकता, स्पेगनम में नहीं हो सकता, तो फिर आंसर फर्स्ट ही तो होगा।
अरे भाई पहली बार स्पोरोफिल टेरिडो में आई, तो सिलोटम में जो आपका लाइकोपोडियम होता है वहां तो लूज, लेकिन इक्विसिटम में स्ट्रोबिलस थोड़ा बना, बाद में कौन, और जिम्नोस्पर्म में कौन होता है, तो आप देखोगे यहाँ सिलेजिनेला और इक्विसिटम आपको दे दिया। नेक्स्ट आप देखिएगा, बाकी ऑप्शन पॉसिबल नहीं है। Which of which of the given algae has stored food is very similar to amylopectin glycogen. तो एमाइलोपेक्टिन ग्लाइकोजन की तरह आपको होता है फ्लोरिडिन स्टार्च, प्रिमिटिव स्टार्च, आदिम स्टार्च फ्लोरिडिन स्टार्च जो रेड एल्गी का होता है, एमाइलोपेक्टिन ग्लाइकोजन की तरह साक्षित होता है, या फिर बीजीए का साइनोफाइसिन स्टार्च। यस, तो यहां आप जानते हैं कि फोर फाइव आपका आंसर हो जाएगा। और क्या है next, vegetative cells of which of the given have a cellulosic cell wall usually covered outside by gelatinous coating algin. बार बार आप इस पर अपन डिस्कस हो गया है कि कि किन सेवालों की काई कोशिकाएं भित्ति सेलुलोज की बनी होती है और आमतौर पर जिलेटिन एल्जिन से ढकी होती है। तो जो ब्राउन एल्गी होते हैं, और ब्राउन का यहाँ पर एग्जाम्पल क्या है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये ग्रीन है, ये रेड है, ये ग्रीन है, तो ये सारगसम हो गया ना बेटा ब्राउन। ये देखो कितना अच्छा क्वेश्चन आया है। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा, how many of the given plant have archegonia as well as they produce seed. दिए गए पादपों में कितने पादपों में आर्किगोनिया होती है जो बीज उत्पन्न करते, बीज भी उत्पन्न करते हैं। तो बच्चों आप जानते हो कि बीज तो केवल जिम्नोस्पर्म, अब एंजियोस्पर्म में आर्किगोनिया होती नहीं है, और ब्रायोफाइटा फर्स्ट ग्रुप आर्किगोनिया का टेरेडो में होती है, बट केवल सीड नेचर का इनिशिएशन हुआ, जिम्नो में होती है, आर्किगोनिया एंजियो में होती नहीं है। तो ध्यान दीजिएगा यहां पर कि लेमिनेरिया नो, डिक्टियोटा, ये सब तो आप जानते हो कि स्पेगनम इनमें तो पॉसिबल नहीं, Equisetum no, Cycas yes, Pinus yes, Ginkgo yes, mustard mango no, no and Cedrus. तो आप जानते हो कि थ्री आंसर हो जाएगा। बोलो नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर जो 50 है, select the correct option in reference ploidy level of capsule, seta and rhizoid. बेटा फुट सीटा कैप्सूल है ना, फुट सीटा और कैप्सूल, पाद सीटा और ये संपुटिका कैप्सूल, ये तो आपके स्पोरोफाइट होते हैं और टू एन होते हैं बच्चों, क्लियर। और ये फ्यूनेरिया की बात है, आपके मोस की बात की है, यस। और वहां पर दिया आपसे राइजोइड, तो जो स्टेम लाइक, लीप लाइक या राइजोइड जो होंगे वो एन होंगे। तो यहां देखिएगा आपसे पूछा है कि कैप्सूल टू एन, ठीक है, seta two N, but rhizoids क्या होंगे एन। तो आंसर फर्स्ट हो गया ना, कोई प्रॉब्लम ही नहीं। शांति से करना है, दिमाग से करना है। गैमेटोफाइट बॉडी पर अभी मैंने बताया था कि ये जैसे स्टेम लाइक, फिर इस पर लीफ लाइक, और ये राइजोइड्स मल्टीसेलरी ब्रांच्ड, ये तो हो गया एन गैमेटोफाइट। उसके बाद फुट, सीटा और कैप्सूल, ये हो गया टू एन।
और गैमेटोफाइट पे तो स्पोरोफाइट होता है ब्रायोफाइट्स में। नेक्स्ट आप देखिएगा 51, which of the following is true for bryophyte, निम्न में से ब्रायोफाइट के लिए कौन सा सही है? तो देखिए बच्चों यहां मैं आपको बताऊंगा कि ब्रायोफाइट के लिए कौन सा सही है। Sphagnum is used as packing material for transshipment of living organism as it can hold large quantity of oxygen, नहीं। सेक्स ऑर्गन लिवर और मल्टीसेलुलर जैकेटलेस, तो ये भी गलत हो गया, जैकेटेड होते हैं। और gamy formation is common mode, asexual हो जाएगा, गेमी या फिर वहां पर फ्रेगमेंटेशन, यस, तो ये बच्चों हो जाएगा। लिवर में गेमा निर्माण होता ही ना मार्केंसिया के अंदर। और in bryophyte fusion of gamete in occur inside oogonium नहीं, आर्किगोनिया होगा वहां पर, क्या होगा, आर्किगोनिया। नेक्स्ट अपन बात करते हैं 52, study the following diagram carefully and identify the correct statement for the organism so in diagram and select the correct option from option given below. नीचे दिए चित्र ध्यानपूर्वक आप पढ़ो और इनका आपको चयन करना है। तो बच्चों देखो कि ये sporophylls from distinct compact structure known strobili, this is heterosporous fern, तो ये फर्न नहीं है बेटा, सिलेजिनेला है। Germination of spore lead to formation of independent monoecious gametophyte, the development of the zygote into young embryo take place within the female gametophyte. बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान सुनना। सिलेजिनेला जो है हेटेरोस्पोरस है, चलो कौन से उसमें आगे, लेकिन आप जानते हैं कि जो सिलेजिनेला है उसमें फीमेल गैमेटोफाइट मतलब zygote convert into young embryo inside the female gametophyte, और female gametophyte depend on parent sporophyte for variable period. ये सारी बातें आपकी होती है। तो यहाँ देखिएगा कि sporophyll form distinct compact structure known as strobili, सही है। This is heterospore fern, fern नहीं है लेकिन ये सिलेजिनेला है, यानी ये लाइकोप्सिडा है, तो ये रॉन्ग हो गया। Germination of spore lead to formation of independent monoecious gametophyte, तो वो आप समझ सकते हो कि जर्मिनेशन ऑफ स्पोर, तो ये हेटेरोस्पोरस है तो मोनोसियस पॉसिबल नहीं है, और ये भी हो गया, अब ये डी आपका हो जाएगा, क्लियर। तो यहाँ पूछा है कि इट इज माइक्रोफिलस प्लांट, तो माइक्रोफिलस ही है। तो बच्चों आप जानते हैं कि भाई कितने स्टेटमेंट हैं कि जो करेक्ट हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा कि ए डी और ई, सॉरी हाँ ए डी और क्या ई, ए डी ई, ये आंसर हो जाएंगे बस, और क्या है। नेक्स्ट आप देखिएगा 53, how many of the following structure have single set of chromosome in cell. निम्न में से कितनी संरचनाओं की कोशिका में गुणसूत्र केवल एक समुच्चय, तो देखो primary protonema N, yes, rhizoid N, rhizoid of fern, sorry sorry ये टू एन है भाई, कुछ फर्न में हो rhizoid, prothallus N, gemmine Marchantia N, rhizome of fern no two N, capsule wall of moss two N, endosperm of Pinus N, vegetative cell of pollen grain N, leaves of fern two N, cotyledon of wheat two N, leaves of Funaria तो वो एन। अब आराम से आप निकाल लेना, यस। अब नेक्स्ट अपन देखते हैं Fifty four, which of the following is correctly matched, कौन सा सही है? यूडोरेना ग्रीन एल्गी एनाइसोगेमी, ग्रेसिलेरिया गलत, ब्राउन नहीं रेड है, स्पायरोगैरा ग्रीन उगेमी हो ही नहीं सकती, सनफ्लावर एंजियोस्पर्म आइसोगेमी हो ही नहीं सकता, तो फर्स्ट ही आपका सही है बच्चों। Next, in Cycas roots are associate with, तो साइकस में रूट किसके साथ एसोसिएट होती है? साइनोबैक्टीरिया के साथ जो कोरेलोइड रूट बनती है। तो ये आप समझ सकते हो कि साइकस है, यहाँ ये कोरेलोइड रूट है जो बीजी के साथ एसोसिएट होती है आपकी। यस और no. Next, consider the following statement AD, निम्न कथनों पर ए और डी पर ध्यान दीजिएगा। तो बच्चों आप जानते हो कि heterocyst are important site for nitrogen fixation as well as carbon dioxide, गलत बात बेटा। हेटेरोसिस्ट जो बीजी में होती है एन टू फिक्सेशन के साइट हैं, लेकिन वो हेटेरोट्रोपिक होती है एडजॉइनिंग सेल से। जैसे ये नोस्टोक एनाबीना है, कॉलोनियल, कॉलोनियल है ना, और ये म्यूसिलेज है, अब बीच में एक बड़ी सेल हो जाएगी हेटेरोसिस्ट। तो ये क्या है बेटा कि निप जीन होती है, निप प्लाज्मिड, तो ये एन टू फिक्सेशन में तो कैपेबल होती है, but carbon dioxide CO two fixation नहीं करती, हेटेरोट्रोप है। यस, बाकी की सेल वेजिटेटिव होती है, वो सीओ टू फिक्सेशन करती है। तो ये अगर ये नहीं होता तो ये सही हो जाता, बट ये देखो इससे रॉन्ग हो गया। Clear. Cell wall of diatom is indestructible due to presence of calcium carbonate, ये भी गलत हो गया। सिलिका बताया था आपको, पढ़ा ना आपने, सिलिका होता है। In fungi plasmogamy always occur between two motile, तो ये भी आप समझ सकते हो कि गलत हो गया। Always two motile in non motile भी हो सकता है, पहले भी ये क्वेश्चन आया था प्रीवियस में भी। अब देखो एल्गी का आएगा ना study, algae show isogamous, anisogamous and oogamous type of sexual, ये करेक्ट है। ये क्या है बच्चों, correct. How many of the above statement पूछा आपसे, नॉट करेक्ट पूछा है, करेक्ट नहीं पूछा, क्या है नॉट करेक्ट, सही नहीं है। तो सही तो एक है, बाकी तीन, तीन आपका क्या है, सही नहीं है। तो एल्गी से सबसे रिलेटेड क्वेश्चन आ गया नहीं आ गया। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number 57, Chlamydomonas and Chlorella so all the character of algae but R H Whittaker place them, कि क्लोरेला और क्लेमाडोमोनास में सारे एल्गी के हैं, लेकिन बेटा आर एच विटेकर तो ये कहता है ना कि all prokaryote in Monera, all unicellular eukaryote in Protista, चाहे वो पैरामीशियम अमीबा एनिमल भी क्यों ना हो। <coughs> इन क्लोरेला, क्लोरेला और क्लेमाडोमोनास को एल्गी के साथ रखा, उनके साथ अमीबा पैरामीशियम के साथ रखा गया कि नहीं रखा गया, बोलो। तो आप समझ सकते हो कि ये सारा आ, किस पर था बेटा, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, कि जो ये भी यूनिसेलुलर फॉर्म है उनको आप कहां रखो, प्रोटिस्टा में। Irrespective their mode of nutrition, all unicellular eukaryote in kingdom Protista. Yes, next आप देखिएगा, in Pinus needle shape leaves reported, what is the significance of these leaves in plant cycle. Pinus की पत्तियां सुई के आकार की होती है, इन पत्तियों का पादप के जीवन चक्र में क्या इंपॉर्टेंस है? प्यारे बच्चों बहुत मस्ती से अपन करेंगे कि भाई ये it protect the plant from cattle, ये पादप को पशुओं से बचाती है, नहीं। It help to plant survive high wind velocity, बिल्कुल करेक्ट, जीरोफाइटिक एडेप्टेशन है ही है।
क्योंकि हाई विंड वेलोसिटी बचाती है, जीरोफाइटिक एडेप्टेशन है, वाटर लॉस को कम कर देती है। यस, तो एक से ज्यादा फोर आंसर आपका हो गया, more than one option correct. Next आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 59, आइडेंटिफाई, इसको पहचानो भाई, साल्विनिया है, यस, तो आपके सामने देखो एजोला नो, ड्राइप्टेरिस नो, पहले भी आ गया, साल्विनिया है, सीधी बात है। Question number 60, match the column first with second. अब कॉलम को मिलाओ भाई, तो देखो बच्चों, प्यारे बच्चों, मस्त रहना है, मस्त रहना है, यस और नो। दुनिया के अंदर जो शख्सियत होती है जिनमें अकेले चलने का जज्बा होता है, जुनून होता है, एक दिन दुनिया में उनके पीछे कारवा होता है प्यारे बच्चों। तो आपका शुरुआत है आपको, और पसीने की स्याही से लिखते हैं जो अपने इरादों को मंजिल पर, आप जानते हो कि वही पहुंचते हैं, क्योंकि आप समझ सकते हैं एक नयापन वही लिखते हैं, इतिहास वही लिखते हैं। तो देखिएगा ईस्ट, तो ईस्ट तो आप समझ सकते हो कि भी ईस्ट एक फंगई है, एंटीबायोटिक की बात नहीं करेंगे। और उसके बाद जिलेडियम, फ्यूकस, क्लोरेला, तो देखिएगा कि यहां पर क्लोरेला से एंटीबायोटिक मिलती है, फ्यूकस की सलोन में एल्जिनेट है, यस। और जैसे अपन बात करें कि ईस्ट में आभासी कवक जाल हो जाएगा, जिलेडियम से एगार अगार मिलता है, और ईस्ट तो यूनिसेलुलर तो स्यूडोमाइसिलियम हो सकता है, ट्रूमाइसिलियम नहीं होता है। तो आप देखिएगा, आप इसमें आंसर देखिएगा, yeast pseudo B, Gelidium agar agar, तो सेकंड में सी, तो सेकंड में सी का एक ही ऑप्शन है, लो क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा 61, cyanobacteria are classified under the following. अरे बच्चों according five kingdom all moneran archaebacteria eubacteria में bacteria and cyanobacteria kingdom Monera, yes ये लो जी, सभी प्रोकैरियोट जगत मोनेरा में भैया, बैक्टीरिया हो चाहे साइनोबैक्टीरिया, नोस्टोक, एनाबिना सब मोनेरा में है। पहले एल्गी में साइनोफाइसी, अभी भी वो एल्गी है लेकिन प्रोकैरियोट एल्गी है तो मोनेरा में गए। नेक्स्ट आप देखिएगा fusion of two motile gametes which are dissimilar in size in termed as, कि दो डिसिमिलर साइज के फ्यूजन हो रहा है तो एनाइसोगेमी, दोनों ही मोटाइल होते हैं, ये डिसिमिलर साइज हो गए, ये लो फ्यूजन हो रहा था एनाइसोगेमी, ये लो जी, तो आंसर क्या हो गया एनाइसोगेमी। नेक्स्ट आप देखिएगा a plant show thallus level of organisation, so rhizoid and haploid, it need water complete life cycle because male gamete are motile, identify the group. एक पादप है जिसमें थैलस स्तर का संगठन है बेटा, थैलस हैप्लोइड होता है, हैप्लोइड मूलाभास हैप्लोइड है, अगुणित है, जीवन चक्र पूरा करने जल की आवश्यकता होती है। एम्फीबियन प्लांट किंगडम, नरयुग्म गतिशील है, तो बताइए क्या है, ब्रायोफाइट है।
और हाँ है ना, और देखो टेरिडोफाइट को भी वाटर की रिक्वायरमेंट है, लेकिन राइजोइड नहीं होते, हैप्लोइड प्लांट बॉडी नहीं होती, क्योंकि ब्रायोफाइटा का मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट है और alternate sporophyte depend on gametophyte. Next देखिएगा, plant of this group are diploid as well as adapted to extreme condition, they grow bearing sporophylls in compact called cones. This group refers, किस समूह के पौधे द्विगुणित हैं, शुष्क परिस्थिति में रहने के लिए अनुकूलित, बीजाणु प्रणय सघन होकर एक संरचना जिसे शंकु कहते हैं, तो आप भी जानते हो जिम्नोस्पर्म है वो, हाँ है ना, अनावर्त बीजी है जिम्नोस्पर्म, है कि नहीं है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि प्रोटोनिमा क्या है बच्चों। प्रोटोनिमा हैप्लोइड बॉडी, हैप्लोइड है, है ना, अगुणित, और मोस में पाया जाता है, क्योंकि स्पोर है ना वो युग्मोद्भिद की पहली कोशिका है। Spore is first cell of gametophyte. Direct germination होकर अगर थैलस बन जाए तब तो आप जानते हो कि liverwort, but protonema first gametophyte then leafy gametophyte, क्योंकि मोसेज में गैमेटोफाइट की दो स्टेज होती है, प्रोटोनिमा जो फिलामेंट है और सेकंड आपका लीफी गैमेटोफाइट, सही। तो आप जानते हैं कि ये मतलब हैप्लोइड और मोस की बात हो गई। The giant redwood tree sequoia is an विशाल रेडवुड सिक्वा क्या बेटा, तो सिक्वा जो लार्जेस्ट ट्री है, आप समझ सकते हो कि जिम्नोस्पर्म है, क्योंकि जिम्नोस्पर्म में सभी ट्री नेचर होते हैं और सिक्वा लार्जेस्ट है, one of the largest. Yes. Next आप देखिएगा, the most common type of spore produce in algae are motile. शैवाल में बनने वाले सबसे सामान्य प्रकार के तो वो जूस्पोर है भाई, मोस्ट कॉमन है सेक्सुअल वहां तो जूस्पोर होते हैं। यस, तो ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा, which of the following plant group produce seed but not flower. निम्न में से कौन सा पादप समूह जो बीज तो निर्मित करता है लेकिन पुष्प नहीं? बेटा flower is the character of only and only angiosperm on this earth. इस पृथ्वी पर केवल आवर्त बीजों में फ्लावर होता है और फ्रूट भी उन्हीं में बनेगा। जो जिम्नोस्पर्म है उनमें ओव्यूल बिफोर फर्टिलाइजेशन भी नेक्ड होता है और आफ्टर फर्टिलाइजेशन भी, तो the ovule are exposed before fertilization और आफ्टर फर्टिलाइजेशन। तो आप समझ सकते हैं कि ये बात आपकी हो गई, तो यहाँ जिम्नोस्पर्म आंसर हो जाएगा, लेकिन सीड है तो नेक्ड सीड है, ठीक है। अब देखिएगा, in which of the following is colonial alga, निम्न से कॉलोनियल एल्गा कौन सा है? तो क्लोरेला है, यूलोथ्रिक्स है, वोल्वोक्स है, तो वोल्वोक्स ही। ये 2018 का NEET का क्वेश्चन ही है बेटा। नेक्स्ट आप देखिएगा कि select the mismatch, Cycas dioecious, Equisetum heterosporous, गलत बात, लाइकोपोडियम और इक्विसिटम होमोस्पोरस होते हैं, साल्विनिया हेटेरोस्पोरस, पाइनस मोनोसियस। कितना अच्छा क्वेश्चन है, ये भी पीवाईक्यू का क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा, और यही तो गलत आया था, वो सॉरी आपका सेलेक्ट मिसमैच पूछा था यहाँ पर, तो साइकस हो गया, इक्विसिटम के लिए देखो ये मिसमैच कर दिया अपन ने, तो आंसर हो गया ना सेकंड, वो होमोस्पोरस होते हैं, लाइकोपोडियम, इक्विसिटम, ड्राइप्टेरिस, टेरिस, ये सारे क्या होते हैं, होमोस्पोरस होते हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 71, the moss responsible for the formation of peat. Peat के निर्माण के लिए कौन सी मॉस होती है? तो वही आप जानते हैं पीट के लिए स्पेगनम।
और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इसका ही होता है, ये जानते हो आप, स्पेगनम। नेक्स्ट आप देखिएगा, select the common characteristic of moss and fern. Moss था फर्न के उभयनिष्ठ बताओ, तो मॉस मतलब ब्रायोफाइट, फर्न मतलब टेरिडोफाइट। तो external fertilization no, diplontic life cycle no, gametophyte as dominant plant body no, gamete formed by mitosis, ये सही है भाई, माइटोसिस से ही गैमेट बनते हैं, क्योंकि गैमेटोफाइट के अंदर गैमेट बनेंगे तो माइटोसिस से ही बनेंगे। यस, बाकी एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता ही नहीं, द्विगुणित जीवन चक्र तो हो ही नहीं सकता ना। प्रभावी पादप युग्मोद्भिद नहीं, मॉस में तो युग्मोद्भिद लेकिन फर्न में नहीं है भाई। यहाँ देखो गैमेटोफाइट डोमिनेंट प्लांट बॉडी वो मॉस में तो है बट फर्न में नहीं है, स्पोरोफाइट प्लांट बॉडी है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 73, the first terrestrial plant which possess vascular tissue xylem phloem. बेटा इस अर्थ के ऊपर पहला पादप समूह जिन्होंने वेस्कुलर टिश्यू को धारण किया, तो first most primitive plant body या वेस्कुलर प्लांट कौन है, वेस्कुलराइजेशन प्लांट आपके हैं टेरिडोफाइटा। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, टेरिडोफाइट्स। नेक्स्ट आप देखिएगा, sorry seventy four, gymnosperm, gymnosperm differ from fern having, अनावृतबीजी किस प्रकार फर्न से भिन्न होते हैं, एम्ब्रियोफाइट्स है, सही है, वेस्कुलर टिश्यू दोनों में है, ओव्यूल, हाँ ओव्यूल केवल जिम्नो में है और एनजीओ में, और आप जानते हो फर्न में टेरिडोफाइटा में ओव्यूल नहीं है, क्लियर। और आर्किगोनिया तो खैर दोनों में हो सकती है, लेकिन आप जानते हो कि यहां पर ओव्यूल की बात होगी। नेक्स्ट आप देखिएगा, gametophytes do not have an independent existence in, निम्न में से युग्मोद्भिद स्वतंत्र नहीं होता है। देखो ना, ब्रायोफाइटा का मेन प्लांट गैमेटोफाइट होता है, अल्टरनेट स्पोर आता है, और वो तो वो प्लांट ग्रुप है ब्रायोफाइटा तो जहां स्पोरो डिपेंड ऑन गैमेटो। टेरेडो का मेन प्लांट स्पोरो है but alternate gameto, prothallus free living आता है। लेकिन जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट और gametophyte is not free living. तो यहां अपन देखेंगे कि ड्राइप्टेरिस, पाइनस, रिक्सिया, तो देखो इनमें फ्री लिविंग होता है, फ्यूनेरिया मोस में होता है, पाइनस में नहीं होता है। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा 76, select the organism which belong to the class Lycopsida, कि लाइकोप्सिडा से कौन रिलेटेड है, लाइकोपोडियम है। यस, तो लाइकोप्सिडा से बेटा यहां पर आप जानते हो कि लाइकोपोडियम और सिलेजिनेला, लाइकोपोडियम होमोस्पोरस है और सिलेजिनेला क्या है, हेटेरोस्पोरस। अब एडिएंटम फर्न है, साइलोटम सिलोप्सिडा है, इक्विसिटम स्पिनोप्सिडा है। नेक्स्ट आप देखिएगा, select the odd one in reference of prothallus, prothallus के संदर्भ में विषम का चयन करो प्यारे बच्चों। तो प्रोथैलस तो बेटा टेरिडोफाइटा का गैमेटोफाइट है और फ्री लिविंग भी होता है, कूल डैम्प प्लेस चाहिए। तो यहां देखिएगा कि यूनिसेलुलर नहीं मल्टीसेलुलर है, photosynthetic yes, thalloid gametophyte yes, free living yes. तो फर्स्ट ही गलत हो गया आपका, क्योंकि वो तो इनकोस्पिकस एस फर्स्ट है बट मल्टीसेलुलर है, हार्ट शेप यस। नेक्स्ट आप देखिएगा, double fertilization include triple fusion and syngamy seen in, द्विनिषेचन जिसमें त्रिसंलयन और युग्मक संलयन शामिल होता है किसमें पाया जाता है, तो ये बच्चों आप जानते हो फ्लावरिंग प्लांट में पाया जाता है। Double fertilization triple fusion always always किसमें होता है, फ्लावरिंग प्लांट में।
यस, सिनगेमी और ट्रिपल फ्यूजन, जिसका जाइगोट और, अ, पीएन आफ्टर फर्टिलाइजेशन बनता है, क्योंकि एंजियोस्पर्म के कैरेक्टर आपको यहाँ दे रखे हैं। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा, अ, question number 79, in angiosperm embryo sac has egg apparatus which include one egg cell और टू सिनर्जिड। भाई जो आर्किगोनिया के इक्विवेलेंट एग अपरेटस होता है, तो जो 7 सेल्ड 8 न्यूक्लियाई एम्ब्रियो सैक होता है उसमें एक एग सेल 2 सिनर्जिड आपकी होती है, ये 3 एंटीपोडल सेल होती है और बाकी सेंट्रल सेल होती है। तो नेक्स्ट आप देखिएगा Ectocarpus and Polysiphonia, so Ectocarpus and Polysiphonia, Ectocarpus brown algae, Polysiphonia red algae, haplontic and diplontic no, haplontic and haplodiplontic no, diplontic no, haplodiplontic life cycle. देखिए ग्रीन एल्गी हैप्लोन्टिक शो करते हैं, क्लेमाइडोमोनास में जाइगोटिक मिस होता है, लेकिन यूलोथ्रिक्स से भी हैप्लोन्टिक करते हैं। ब्राउन एल्गी में एक्सेप्ट फ्यूकस, फ्यूकस को छोड़ दो ब्राउन एल्गी में, बाकी जो एक्टोकार्पस है, लेमिनेरिया है, और रेड एल्गी पोलिसाइफोनिया हैप्लोडिप्लोन्टिक, ब्रायोफाइटा भी हैप्लोडिप्लोन्टिक, टेरिडो भी हैप्लोडिप्लोन्टिक और जिम्नोरेंजियो डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल। यस, तो आपका हो गया ना आंसर 4। नेक्स्ट आप देखिएगा 81, all of the following easily multiply by fragmentation except, किसके अतिरिक्त से सभी खंडन के द्वारा गुणन कर देंगे? मोस का प्रोटोनिमा हो जाएगा, फिलामेंटस एल्गी, फिलामेंटस फंजाई, इनमें तो फ्रेगमेंटेशन होता ही होता है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, भाई यूनिसेलुलर में तो बाइनरी फिजन बडिंग होगी, कहां से हो जाएगा फ्रेगमेंटेशन? यस, देखो बच्चों ये फिलामेंटस एल्गी या जो, अ, फंगई है तो ये फ्रेगमेंटेशन होता ही है ना, और मॉस के प्रोटोनिमा में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा 82, mark the incorrect option regarding the scientific name of mango. आम के वैज्ञानिक नाम के संबंध में आपको गलत का चयन करना है। Mangifera represent the genus while indica is a particular species, सही बात है। It is a Latin language, सही है। बाइनोमियल नेम सही है। It should be underlined whether hand written और प्रिंटेड, हाथ में लिखे जाने या छापे जाने पर दोनों स्थितियों में गलत बात। अगर प्रिंटेड होगा तो इटैलिक्स में और हाथ से लिखा जाएगा तब सेपरेटली अंडरलाइन। तो देखो गलत खत्म यही तो हो गया ना। Next 83, which of the following is commonly called sac fungi. Sac fungi होते हैं एस्कोमाइसिटीज, जैसे बोलते हैं ना algal fungi, phycomycetes, sac fungi, थैली कवक एस्कोमाइसिटीज और आपका बेसिडियोमाइसिटीज होते हैं, क्लब फंजाई होते हैं। तो यहां पर आपका क्लेविसेप्स हो जाएगा, क्योंकि म्यूकर फाइको है, राइजोपस भी फाइको है, एगेरिकस मशरूम बेसिडियो है। बोलो बच्चों, तो यहाँ पर क्लेविसेप्स हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, थैली कवक एस्को का। नेक्स्ट देखिएगा, मेंबर ऑफ बेसिडियोमाइसिटीज के सदस्य have sex organ but lack sexual reproduction. नहीं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो होता है उनमें और सेक्स ऑर्गन नहीं होते। Generally do not produce asexual spore, प्राय लैंगिक बीजाणु नहीं है। आर पफ बॉल मोरल बफर नहीं, do not produce fruiting body नहीं, तो generally do not produce asexual spore, हाँ एसेक्सुअल स्पोर उनमें नहीं पाए जाते। यस और नो, जो जू स्पोर होते हैं वो नहीं होते हैं उनके अंदर, या जो भी एसेक्सुअल स्पोर जनरली एब्सेंट होते हैं बेसिडियो के अंदर। नेक्स्ट आप देखिएगा, Uh, 85 mycelium is aseptate and coenocytic. तो देखो ये माइसिलियम में सेल्स एडजॉइन होती जाएगी और मैनी सेल्स अटैच होकर सेप्टा नहीं बनेगा, तो ये, uh, aseptate multinucleate, aseptate multinucleate coenocytic. Yes, तो ये फाइकोमाइसिटीज। नेक्स्ट आप देखिएगा, beside paddy field cyanobacteria also found in vegetative part of नील हरित धान के खेतों के अलावा किसके कायिक भाग के अंदर पाए जाते हैं? तो आप जानते हो साइकस में कोरेलोइड रूट होती है ना वो। 87 read the following 5 statement A to E and select the option with all correct statement. A से ई को पढ़िए और सही कथन वाला विकल्प आप चयन करें। तो mosses and lichen are the first organism to colonise bare rock, कि मोस और लाइकेन नग्न चट्टानों पर पहले जीव थे जो कॉलोनाइज हुए थे। और Selaginella is a homosporous pteridophyte, Selaginella एक समबीजाणुक है, नहीं है भाई, सिलेजिनेला आप जानते हो हेटेरोस्पोरस है। मासी टर्म मैंने आपको बताया, मार्सिलिया, एजोला, साल्विनिया, सिलेजिनेला, आइसोइड्स, ये हेटेरोस्पोरस है। कोरेलोइड रूट इन साइकस है, वैम नो, बीजी आपका होता है, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। ए सही है, बी सी गलत है। Main plant body in bryophyte gametophyte, हाँ ब्रायोफाइटा का मुख्य पौधा युग्मोद्भिद होता है, सही है, जबकि टेरिडोफाइटा बीजाणुद्भिद होता है, ये सही है। In gymnosperm male and female gametophyte are present within sporangia located on sporophyte, ये भी सही है। यस, तो बच्चों यहाँ आप जानते हो कि, अ, जो है, अ, बी और सी गलत है, तो ए डी और क्या ई, क्लियर, ये सही हो जाएंगे। तो आप समझ सकते हो कि सारी बात होगी। नेक्स्ट आप देखिएगा, sorry, in bryophyte and pteridophyte transport of male gamete require, कि ब्रायो टेरिडो में आप जानते हो कि water is essential for fertilization, तो वाटर से ही तो ट्रांसपोर्ट होता है ना मेल गैमेट। और ब्रायोफाइटा में तो एंथ्रेजोइड जो होता है वो बाइफ्लेजिलेटेड कोमा शेप, और टेरिडोफाइटा में आप जानते हो कि फ्यूजीफॉर्म होता है, मल्टीफ्लेजिलेटेड होता है, तो ये वाटर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा 89, which of the following statement is correct, निम्न कौन सा कथन सही है? हॉर्सटेल आर जिम्नोस्पर्म, सही बात। Stem are usually unbranched both in Cycas and Cedrus, तो साइकस में तो बेटा अनब्रांच है, सिड्रस और पाइनस में तो ब्रांच्ड होता है, ये गलत बात हो गई। और Selaginella heterosporous while Salvinia is homosporous, ये भी गलत बात होगी, साल्विनिया भी हेटेरोस्पोरस है। Ovule are not enclosed by ovary wall in gymnosperm, बिल्कुल करेक्ट, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ओव्यूल एक्सपोज्ड होते हैं, तो निषेचन से पहले भी एक्सपोज्ड हैं, यानी अनावृत हैं, निषेचन बाद बीज आपके अनावृत होते ही हैं। और बच्चों लास्ट क्वेश्चन पे आ चुके हैं अपन, बहुत मस्ती से खुश रहिए और आगे से आगे लाइन टू लाइन पढ़ते रहिएगा। आप आगे दो दिन आपका गैप है, उसके बाद आप टेस्ट दीजिएगा, उसके बाद अपना दंगल स्टार्ट हो जाएगा। और देखिएगा फ्लोरिडिन स्टार्च है स्ट्रक्चर सिमिलर, इससे संबंधित क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, एमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन। बेटा ये जो फ्लोरिडिन स्टार्च है, साइनोफाइसिन स्टार्च है, ये प्रिमिटिव स्टार्च है, आदिम स्टार्च है, और इनकी संरचना एमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन की तरह ब्रांच्ड होती है। हाँ या ना? तो मुस्कुराइए और मस्त रहिएगा, बढ़िया से पेपर दीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। जय जय CLC.